लार्क और उसके युवा। एक लार्क ने नए गेहूँ के खेत में अपना घोंसला बनाया। जैसे जैसे दिन बीतते गए, गेहूँ के डंठल लंबे होते गए और युवा पक्षी भी ताकतवर होते गए। फिर एक दिन, जब पका हुआ सुनहरा अनाज हवा में लहरा रहा था, किसान और उसका बेटा खेत में आए। किसान ने कहा, यह गेहूँ अब काटने के लिए तैयार है। हमें इसकी कटाई में मदद के लिए अपने पड़ोसियों और दोस्तों को बुलाना चाहिए। पास ही अपने घोंसले में मौजूद युवा लार्क्स बहुत डरे हुए थे, क्योंकि वे जानते थे कि अगर रीपर्स के आने से पहले उन्होंने घोंसला नहीं छोड़ा तो वे बहुत खतरे में पड़ जाएँगे। जब मदर लार्क उनके लिए भोजन लेकर लौटी तो उन्होंने उसे वह सब बताया जो उन्होंने सुना था। डरो मत बच्चों, माँ लार्क ने कहा, अगर किसान ने कहा कि वह अपने काम में मदद करने के लिए अपने पड़ोसियों और दोस्तों को बुलाएगा तो यह गेहूँ अभी कुछ समय तक नहीं काटा जाएगा। कुछ दिनों के बाद गेहूँ इतना पक गया था कि जब हवा ने डंठलों को हिलाया तो युवा लार्क्स के सिर पर गेहूँ के दानों के ढेर सरसराते हुए गिरे। किसान ने कहा, अगर इस गेहूँ की तुरंत कटाई नहीं की गई तो हम आधी फसल खो देंगे। हम अपने दोस्तों से मदद के लिए अब और इंतजार नहीं कर सकते। कल हमें खुद ही काम पर लग जाना होगा। जब युवा लार्क्स ने अपनी माँ को बताया कि उन्होंने उस दिन क्या सुना था, तो उन्होंने कहा, तो फिर हमें तुरंत निकल जाना चाहिए। जब कोई व्यक्ति किसी और पर निर्भर न रहकर अपना काम खुद करने का फैसला करता है, तो आप निश्चिंत हो सकते हैं कि अब और देरी नहीं होगी। उस दोपहर बहुत अधिक फड़फड़ाहट और पंख बाहर निकलने की कोशिश हो रही थी, और अगले दिन सूर्योदय के समय जब किसान और उसके बेटे ने अनाज काटा तो उन्हें एक खाली घोंसला मिला। कहानी की नीति: स्वयं सहायता सबसे अच्छी सहायता है।